कोरोना का कहर दुनिया भर में तेजी से फैलता जा रहा है। वहीं भारत में भी कोरोना वायरस के चलते Lockdown जारी है। इसी बीच सरकार ने ग्रीन और ऑरेंज जोन को कुछ हद तक Lockdown से राहत दी है, जिस दौरान कई जिलों में शराब की दुकानों को खोलने की इजाज़त भी दे दी है। लेकिन सरकार की इस अनुमति के बाद पहले ही दिन शराब की बिक्री ने रिकॉर्ड बना दिया। देश भर में शराब की दुकानों पर लंबी लाइन देखने को मिली और सोशल डिस्टेंसिंग की जमकर धज्जियाँ उड़ाई गई। पहले ही दिन शराब की ज़्यादा बिक्री को देखते हुए दिल्ली सरकार ने अचानक राजधानी में शराब के दाम को 70 प्रतिशत बढ़ा दिया, लेकिन दाम को बढ़ाने का असर पीने वालों पर नहीं हुआ। दूसरे दिन भी जमकर शराब की बिक्री हुई। दिल्ली में शराब के दाम बढ़ जाने के बाद कुछ लोगों ने पड़ोसी राज्य यूपी से शराब लाने की नाकाम कोशिश की, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अब सवाल ये उठता है कि यदि कोई भी व्यक्ति अगर Lockdown में शराब की तस्करी करता है या उसे दूसरे राज्य से खरीद कर लाना चाहता है तो उसके नियम क्या है। दरअसल हर राज्य की अपनी आबकारी नीति है, उसी के मुताबिक वहाँ के कानून भी है। लेकिन आमतौर पर शराब तस्करों के केस में आबकारी अधिनियम के तहत कार्रवाई होती है, जिसमें तस्करी से संबंधित मामलों में आबकारी अधिनियम की धारा 60 क के तहत मामला दर्ज किया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार ने साल 2018 में इस पर अहम फैसला किया और आबकारी अधिनियम की धारा 60 क को गैर जमानती अपराध की श्रेणी में बदल दिया गया। अब ऐसे मामलों में आबकारी अधिनियम की धारा के साथ साथ आईपीसी की धारा दो सौ बहत्तर और दो सौ तिहत्तर भी लगाती है। तस्करी के मामले में धारा 60 क के तहत दोषी को मृत्युदंड या आजीवन कारावास की सजा हो सकती है। साथ ही दोषी पर अधिकतम 10 लाख रुपए का जुर्माना भी किया जा सकता है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.